प्रांस के कान में होने वाला फेस्टिवल अपने अतरंगी फैशन स्टेटमेंट्स के लिए जाना जाता है इस फिल्म फेस्टिवल में बड़ी बड़ी फिल्मों की चर्चाय तो होती हैं लेकिन इसके साथ साथ फैन्स को अक्ट्रेस के अलग-अलग अटायर्स का भी इंतजार रहता है लेकिन इस बार तो आईफा 2023 का प्री इवेंट भी सस्ता कान्स बन गया जिहां इस बार आईफा पर भी अक्ट्रेस अतरंगी कपड़ों में नजर आई चलिए सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि बड़ी सी हैट वाली रेड ड्रेस में राखी सावन्त कैसी लग रही थी अब ज़रा ये देखिए ये अक्ट्रेस क्रिस्टल डिसूजा भी कितनी अजीब लग रही है क्रिस्टल के इस अटायर को लोग छिपकली वाला आउट्पिट कह रहे हैं वही नुसरत बरूचा ने हॉट पिंक ड्रेस पहनी थी जिसमें वो बेहत ग्लामरिस लग रही थी अंतिम अक्ट्रेस महिमा मकवाना ने पहना था गोल्डन गाउन नौरा अफपते ही को तो लोग ये कहने लगे कि ये एसी की पाईप अपने साथ उठालाई है बंटी पबली टू अक्ट्रेस शारवनी वाग ब्लाक ड्रेस में नजर आई शारवनी इस ब्लाक ड्रेस में लग रही थी काफ़ी अलिकेंट बात अगर उर्वशी रोतेला की करें तो उर्वशी का आउटफिट भी पबलिक को समझ नहीं आया और पबलिक ने उर्वशी को ओवर ड्रेस्ट बताया ट्रनीता सुभाश हंगामा टू अक्ट्रेस ने ब्लाक गाउन पहना था जिसमें वो काफी रोयल दिखाई दे रही थी द्रिश्यम अक्ट्रेस श्रिया सरन सिल्वर गाउन में नजर आई सारा अली खान ने रेड ड्रेस पहना तो राखी सावन्त भी इन सब की अलावा अपकमिंग फिल्म योधा की आक्ट्रिस राशी खन्ना ने परपल कलर का फिटेड ड्रेस पहना था जिसमें राशी काफी खूपसूरत लग रही थी चलिए अब आप लोग हमें बताईए कि इन सब अटायर्स में से आपको किसका अटायर्स सबसे ज़्यादा भाया वेल हमें तो महिमा माकवाना माकवाना का सिंपल लुक सबसे ज़्यादा पसंद आया फाइनल कॉट निवस्टेस्ट